Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर कान्हा जी के लिए बहुत ही सुंदर सा बेड बनाना सिखाएंगे। तो यहाँ पर मैंने मिठाई का डब्बा लिया है और यहाँ पर मैंने कार्डबोर्ड लिया है। तो कार्डबोर्ड हमें इस तरह का लगाना है। तो जो हमारा निशान है उसके हम ऊपर की तरफ फोम रखेंगे। तो इसको हमें इस तरह से फोल्ड करना है। और यहाँ पर मैंने फैब्रिक ग्लू ली है, तो इसको यहाँ पर लगा लेते हैं और इसके ऊपर हम यहाँ पर फोम को चिपका लेंगे। अच्छे से हमें इसको चिपका लेना है। और यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह का एक कपड़ा लिया है, तो इसको हमें इस तरह से रख लेना है। जो हमने फोम लगाया है उसको हम नीचे की तरफ रखेंगे और कपड़े को फोल्ड करेंगे। और यहाँ पर जो हमारी ओपन साइड है तो वहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। इस तरह से सुई की मदद से सिलाई लगाएंगे। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। और यहाँ पर देखिए मैंने साइड में भी सिलाई लगा दी है, तो इस साइड में भी हमें फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। तो देखिए इस तरह से मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई को लगा दिया है। फिर हम यहाँ पर क्या करेंगे, इसमें मोती टाँकेंगे। तो यहाँ पर सेम कलर का हमने धागा लिया है, तो इसमें हमें अच्छे से मोती को टाँक लेना है। यहाँ पर इस तरह से हल्के हाथों से इसको खींचेंगे और पीछे की तरफ नॉट लगा देंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक मोती को टाँक लिया है और इसी तरीके से हम यहाँ पर दूसरा मोती टाँकेंगे। तो पहले निशान लगा लेते हैं, जहाँ पर हमने निशान लगाया है वहीं पर अच्छे से मोती टाँकेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने दो मोती को टाँक लिया है और टोटल मैंने यहाँ पर पांच मोती टाँके हैं। इसको यहाँ पर लगाकर देख लेते हैं। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, फिर से फोम को लेंगे और इसको हमें अच्छे से यहाँ पर चिपका लेना है। तो फैब्रिक ग्लू को हम यहाँ पर लगा लेते हैं।
उसके बाद में हम यहाँ पर फोम को रखेंगे और इसको भी हमें अच्छे से चिपका देना है। तो यहाँ पर मैंने फोम को चिपका लिया है। फिर हम यहाँ पर इसके ऊपर कपड़े को रखेंगे और इसको इस तरह से उल्टी तरफ से हमें कपड़े को दोनों तरफ से फोल्ड करना है। देखिए इस तरह से। और यहाँ पर कपड़े को फोल्ड करेंगे और यहाँ पर भी हमें सुई की मदद से सिलाई लगा देनी है। यहाँ पर हमें नॉट लगाकर बचे हुए धागे की कटिंग कर देना है। फिर हम यहाँ पर इस साइड में भी फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। अच्छे से हमें फोल्ड करके सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सिलाई को भी लगा दिया है, धागे को कट कर देंगे। तो यहाँ पर इतना हमारा बेड बनकर तैयार हो गया है। और जो हमने पट्टी तैयार करी थी तो इसको हमें कुछ इस तरह से लगा लेना है। और पीछे की तरफ जो हमारा डिब्बा दिखाई दे रहा है तो उसमें भी पट्टी लगा लेंगे। तो देखिए हमने पट्टी को भी लगा लिया है। इस तरह से हमारा बेड आया है। अब हम यहाँ पर ऊपर की तरफ लेस को लगाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर फैब्रिक ग्लू लगा लेते हैं। और यहाँ पर मैंने रेड कलर की लेस को लिया है, तो इसको हम यहाँ पर अच्छे से चिपका लेंगे। आधा या एक घंटा के लिए हमें इसको सूखने के लिए रख देना है। इससे हमारी जो लेस है वो अच्छे से चिपक जाएगी।
यहाँ पर देखिए मैंने नीचे की तरफ भी लेस को लगा लिया है और इस तरह से जो हमारा बेड है वो बनकर तैयार हो गया है। देखिए कितना सुंदर सा हमारा बेड बनकर आया है। और इसी के साथ में मैंने देखिए चादर और तकिया भी बनाई है। तो ये किस तरह से बनाई है तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।
तो।
उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक से सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिल जाएगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। आखिर तक वीडियो देखने के लिए thank you.